हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे हैं और पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू भी कर रहे हैं। मैं हूं prashant maheshwari और fun with physics YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के हम वीडियो के अंदर लेंस मेकर समीकरण और स्फेरिकल सरफेस मतलब गोलीय सतह के द्वारा जो अपवर्तन होता है इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल को डिस्कस करेंगे। दो एग्जाम्पल आपकी बुक में है, उनको डिस्कस करेंगे और एक न्यूमेरिकल है इस पैटर्न के ऊपर, उसको आज अपन डिस्कस करेंगे। पीछे जो एक्सरसाइज में न्यूमेरिकल दे रखा है वो डिस्कस करेंगे। थोड़ा बहुत साउंड आ सकता है बाहर से क्योंकि रीज़न रोड के पास में ही है घर, तो थोड़ा बहुत साउंड तो चल सकता है, है ना। चलिए तो देखिए पैटर्न बता देता हूं किस तरीके से काम होगा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं गोलीय सतह द्वारा अपवर्तन। गोलीय सतह का मतलब हो गया spherical सरफेस बच्चों, spherical सरफेस है ना, गोलीय सतह। और इसके द्वारा अगर अपवर्तन हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है, तो फिर उसका फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा। ये होता है बच्चों, अगर लाइट रे रेरर से डेंसर की ओर जा रही है, रेरर से डेंसर मतलब बच्चों विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर जा रही है, तो फिर हम फॉर्मूला यूज कर रहे हैं mu two divided by V minus mu one divided by U is equals to mu two minus mu one divided by R. थोड़ा समझिए, यहाँ पर मैं म्यू अपवर्तनांक को लिख रहा हूँ, refractive index को। किताब, किताब में इस चीज को ऐसा लिखा हुआ है, N two divided by V minus N one divide by U is equals to N two minus N one divide by R. ठीक है, ऐसा लिखा जा सकता है, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है भाई। म्यू की जगह एन का रिप्रेजेंटेशन दिया गया है और कुछ नहीं है। ठीक, ध्यान में रखिएगा, वी क्या है, प्रतिबिंब की दूरी है, यू क्या है, बिंब की दूरी है, और आर क्या है बच्चों, radius of curvature है, है ना, वक्रता त्रिज्या है। Distance of image, distance of object and curvature, radius of curvature है, ये ध्यान में रखिएगा। और N2 या फिर म्यू टू क्या है, अपवर्तनांक है, किसका, spherical सरफेस का, गोलीय सतह का अपवर्तनांक हमने इससे प्रदर्शित किया है। ये थोड़ा ध्यान में रखने लायक चीज है बच्चों। म्यू टू किसका है, अपवर्तनांक है, अपवर्तनांक किसका, अपवर्तनांक मतलब refractive index, किसका बच्चों, गोलीय सतह का। गोलीय सतह का अपवर्तनांक क्या है बच्चों, म्यू टू है। जबकि म्यू वन क्या है, माध्यम का अपवर्तनांक। माध्यम कौन सा, जो बाहर है, लेंस के बाहर वाला माध्यम। नॉर्मली ये हवा होता है, जिसमें भी लेंस रखा हुआ होगा या गोलीय सतह रखी हुई होगी, वो नॉर्मली हवा होती है, अदरवाइज फिर वो ज्यादा से ज्यादा जल या फिर कोई अन्य माध्यम यूज कर लेते हैं। ठीक है, तो ये थोड़ा ध्यान में रखिएगा। बाहर वाला जो माध्यम है वो म्यू वन है, उसका अपवर्तनांक, और जो spherical सरफेस है उसका अपवर्तनांक कितना है, म्यू टू है। ये थोड़ा ध्यान में रखने लायक बात है। अगर यही, यही लाइट रे, यहां पर अपन विरल से सघन जा रहे हैं, अगर सघन से किस में चले जाएं बच्चों, विरल में चले जाएं, तो बस थोड़ा सा चेंज करना है। जहां म्यू टू लिखा है वहां पर म्यू वन लिख दीजिए, और जहां म्यू वन लिखा है वहां म्यू टू लिख दो, और कोई चेंज नहीं करना, बस यही इंटरचेंज करना था और कोई इंटरचेंज नहीं करना है। ये थोड़ा सा ध्यान रखिए। वैसे मोस्टली क्वेश्चन, मोस्टली क्या भाई सौ परसेंट क्वेश्चन हमारी बुक में इसी पैटर्न से है, सारे के सारे इसी पैटर्न से, इसके अलावा और कोई पैटर्न यूज नहीं है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, अगर लेंस मेकर समीकरण बनाओगे तो यहाँ से ही तो काम करोगे, ठीक है। तो ये तो था spherical सरफेस के लिए। इसके बाद में spherical सरफेस के बाद में आता है बच्चों लेंस मेकर इक्वेशन। क्या आता है? Lens maker equation, lens maker समीकरण, लेंस के द्वारा अपवर्तन, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, थोड़ा सा साउंड तो चल जाएगा ना बाहर का, ठीक है, चलो ओके। लेंस मेकर समीकरण देखिए, इसमें हम फोकस दूरी को कैलकुलेट करेंगे वन अपॉन एफ, ठीक है। और वन अपॉन एफ क्या होती है, mu two one minus one, one upon R one minus one upon R two. ये ध्यान में रखना। आर वन पहली जो गोलीय सतह है उसका आ, क्या कहते हैं, radius of curvature है, उसका वक्रता त्रिज्या है। और are to क्या है बच्चों, दूसरी जो गोलीय सतह है उसकी वक्रता त्रिज्या है। पहली सतह की वक्रता त्रिज्या आर वन है, दूसरी की are to है। म्यू टू वन किसका है, लेंस का अपवर्तनांक माध्यम के सापेक्ष। ये थोड़ा सा समझिएगा बच्चों, म्यू टू वन इसका हम बोलेंगे बच्चों लेंस का अपवर्तनांक, refractive index of lens, lens का अपवर्तनांक, refractive index किसके सापेक्ष, माध्यम के सापेक्ष, माध्यम के सापेक्ष, ये ध्यान में रखें, ठीक है। अब इस चीज को थोड़ा देखो कैसे, लेट सपोज करो ये आपका लेंस है, मैं गोलीय लेंस की बात कर रहा हूं, ये हमारा लेंस है, ठीक है। इस लेंस के बाहर जो है हवा है, इस लेंस के बाहर हवा है और ये खुद लेंस हमारा। तो फिर इसके लिए ये फॉर्मूला कैसे होता है, तो हम बोलेंगे वन अपॉन एफ, और ये हवा में कैलकुलेट कर रहे हो इसलिए मैंने एयर वाला देख लिया, बाहर माध्यम हवा था इसलिए मैंने एफ एयर लिख लिया। और अब ये समझिएगा लेंस का अपवर्तनांक, लेंस सामान्यतः कांच का बना होता है, ग्लास का बना होता है, तो हमने लिखा ग्लास का अपवर्तनांक किसके सापेक्ष, माध्यम क्या था बाहर, हवा थी, तो एयर लिखा है ये मैंने, एयर है ये, ठीक है। Minus one, one upon R one minus one upon R two.
ठीक है ये बात। चलिए, तो ये तो हो गया हवा के अंदर फॉर्मूला, है ना। फोकस दूरी कैलकुलेट कर रहे हैं लेंस की हवा के अंदर। और अगर यही जल के अंदर होता तो जल या किसी और लिक्विड में होता, मतलब ये तो लेंस अपना है ना, और इसके बाहर क्या है बच्चों, जल है। क्या है, जल। ये तो लेंस और ये बाहर क्या है, जल है। माध्यम क्या है, जल है। ठीक, तो फिर ये फॉर्मूला कैसे होता, तो हम लिखते हैं वन अपॉन एफ, और कहाँ पर, पानी में रख दिया हमने या किसी भी लिक्विड के अंदर रख दिया। ठीक है, इज इक्वल्स टू क्या होगा वो समझना, अपवर्तनांक अभी भी लेंस का ही है, मतलब ग्लास का ही है, लेकिन माध्यम कौन सा है, पानी है, water. Minus one, one upon R one minus one upon R two. बात समझ में आई? ये चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन ये चेंज हो जा रहा है। ये चेंज हुआ है तो फिर फोकस दूरी भी चेंज होगी भैया, ये बात ध्यान में रखना, फोकल लेंथ भी चेंज होगी। और एक खास बात बताता हूँ, क्या भाई, किसी भी लिक्विड के अंदर जो फोकस दूरी होती है वो हमेशा हवा से ज़्यादा होती है, चाहे लेंस कोई सा भी हो, चाहे कॉन्केव हो चाहे कॉन्वेक्स हो, मतलब चाहे लेंस अवतल हो चाहे उत्तल हो। ठीक है, ये बात ध्यान में रखना कि लिक्विड के अंदर फोकस दूरी, जैसे जल एक लिक्विड ही तो है, द्रव ही तो है, ये फोकस दूरी ज़्यादा होगी किससे, एयर से। गौर कर लीजिएगा, हमेशा ऐसा ही होता है। एक कॉन्सेप्ट है वो मैंने वीडियो में बहुत अच्छे से समझा रखा है, लेकिन न्यूमेरिकल के लिए ध्यान में रखिएगा कि अगर हवा में फोकस दूरी 10 है तो शायद पानी के अंदर वो 20 होगी या 30 होगी या 40 होगी, लेकिन 10 से तो ज़्यादा ही होगी। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा, दिमाग में रह जाएगा, इतना रहना ही चाहिए। एक अच्छे पैटर्न के सवाल आते हैं इसके ऊपर। हालांकि मैंने लेंस के सवाल करवा रखे हैं वीडियो के साथ में भी, लेकिन तो भी NCERT के क्वेश्चन अपन अलग से कर रहे हैं। पहले इस कॉन्सेप्ट को उतार लीजिए, इसके बाद में अपन NCERT के एग्जाम्पल और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, ले लिया? चलिए अब काम करना चालू करते हैं। हमारे पास में जो पहला क्वेश्चन है बच्चों, देखो एक बार के लिए हटा देता हूं मैं। हाँ भाई देखिए क्या बोल रहा है, उदाहरण 9.6 है ये, और इसमें बोल रहा है कि वायु में रखे किसी बिंदु स्रोत से प्रकाश कांच के किसी गोलीय पृष्ठ पर पड़ता है। ठीक बात है, इस बार गोलीय पृष्ठ का क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान में रखेंगे। और उस गोलीय पृष्ठ का अपवर्तनांक n बराबर दिया हुआ है 1.5 और उसकी वक्रता त्रिज्या दे रखी है 20 सेंटीमीटर। देखो गोलीय पृष्ठ का अपवर्तनांक है, मैंने लिखा था वहां पर, गोलीय पृष्ठ का अपवर्तनांक n1 होता है या n2 होता है, ध्यान में रखिएगा। ये है 9.6 एग्जाम्पल, एग्जाम्पल 9.6 गोलीय पृष्ठ का अपवर्तनांक हम लिखेंगे म्यू टू, और कितना है वो बच्चों 1.5 है।
और फिर वो रखा हुआ कहाँ है, हवा में है। इसका मतलब म्यू वन की वैल्यू कितनी है हवा के लिए बच्चों, वन होती है, बात ध्यान में रखना। अपवर्तनांक हवा का जो होता है वो एक होता है। फिर वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या मतलब होता है radius of curvature, radius of curvature R की वैल्यू कितनी दे रखी है बच्चों, बीस सेंटीमीटर। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, प्रकाश स्रोत की कांच के पृष्ठ से दूरी, प्रकाश स्रोत की कांच से पृष्ठ से दूरी। अब थोड़ा सा समझिए, जब तक कुछ नहीं बता रखा हो कि सरफेस कैसा है, आप उस सरफेस को उत्तल ही लेकर के चलेंगे, कॉन्वेक्स ही लेकर के चलेंगे। अब कॉन्वेक्स है तो मैं इसका डायग्राम देखो कैसा बना रहा हूँ, थोड़ा समझना। ये तो हो गया आपका गोलीय पृष्ठ इस तरफ वाला, इस गोलीय पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या, गोला इस तरफ जा रहा है भैया, इसका स्क्वायर इस तरफ बन रहा है, इसका मतलब अगर वक्रता त्रिज्या देखोगे तो यहाँ पर मिलेगी, इसका केंद्र यहाँ पर मिलेगा। तो ये जो दूरी है वो इधर नाप रहे हो आप इस तरफ प्रकाश की दिशा में, आर, ये आर होता है, और आप इस तरफ नाप रहे हैं इसलिए ये आर प्लस का ही लिया जाएगा, ये बात ध्यान में रखिएगा। ठीक है, फिर प्रकाश स्रोत रखा हुआ है सामने, यहां पर कितनी दूरी पर, सौ सेंटीमीटर की दूरी पर। ठीक है, अगर ये प्रकाश स्रोत है तो एक्चुअली में ये आपको क्या दिया हुआ है बच्चों, यू दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, यू, और यू की वैल्यू कितनी है, सौ सेंटीमीटर। अब कंडीशन ये है कि इसे प्लस का लिखे या माइनस का, भैया आप इस तरफ नापेंगे, पोल से आप इस तरफ की दूरी नापेंगे, प्रकाश ऐसा जाएगा और आप दूरी ऐसा नापेंगे। अगर दूरी ऐसे नाप रहे हो तो माइनस की नापोगे, प्रकाश के विपरीत दिशा में नाप रहे हो ना, अदरवाइज ऐसे नहीं ध्यान में रहे तो राइट हैंड साइड की दूरी प्लस की, लेफ्ट हैंड साइड की दूरी माइनस की, ऐसा दिमाग में रख लो। वैसे सही तरीका तो ये होता है कि प्रकाश की दिशा से देखते हैं, तो प्रकाश ऐसा जा रहा है और हम दूरी पोल से नापते हैं, पोल, ठीक है, ध्रुव से नापते हैं, तो इधर से दूरी नाप रहे हैं तो माइनस की, यूं दूरी नाप रहे हैं तो प्लस की। ठीक है, अब पूछ क्या रहा है वो देखो, बिंब कहाँ बनेगा, बिंब मतलब वी, सॉरी बिंब नहीं प्रतिबिंब होना चाहिए भैया, हाँ प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, बिंब तो यही हो गया, प्रतिबिंब यहाँ बनेगा शायद, ठीक है, जहां पर भी बने लेकिन बनेगा इधर वी। ठीक है, अब देखो ये we calculate करना है, क्वेश्चन के अंदर क्या है भाई, question mark V question mark है। फॉर्मूला देखिए गोलीय पृष्ठ के द्वारा अपवर्तन का क्या था, mu two divided by V minus mu one divided by U is equals to mu two minus mu one divided by R. बताओ यही था क्या, ऐसा ही था। चलिए म्यू टू की वैल्यू कितनी, एक पॉइंट पाँच, वी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, माइनस म्यू वन एक, यू की वैल्यू कितनी है बच्चों, माइनस का सौ, माइनस का सौ है, ये ध्यान में रखना। फिर mu two minus mu one, एक पॉइंट पाँच में से एक घटाएं, बताओ पॉइंट पाँच आएगा क्या, जीरो पॉइंट पाँच। आर की वैल्यू कितनी, बीस।
प्लस का ही रखूं, हम्म चलो ये तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये हो गया एक पॉइंट पाँच बटा वी प्लस एक बटा सौ इज इक्वल्स टू पॉइंट पाँच। बच्चों पॉइंट पाँच को बोलते हैं एक बटा दो, क्या बोलते हैं इसको, एक बटा दो। और वो किससे गुणा हो रहा है, बीस से। कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा चालीस। ठीक है, आप इसे ऐसा ना करें, पॉइंट को ही हटाएं तो नीचे जीरो लगा दे तो फिर नीचे दो सौ रह जाएगा, पाँच बटा दो सौ, पाँच बटा दो सौ एक बटा चालीस ही होता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, सॉल्व करते हैं अभी। ये क्या होगा, देखो हमें तो we calculate करना है तो इसको इस तरफ लेकर के आओ, तो ये कुछ ऐसा लिखा जाएगा एक पॉइंट पाँच बटा वी बराबर, देखिए बच्चों एक बटा चालीस और इसमें से अपन घटाएंगे किसको, एक बटा सौ को। ठीक है, कितना होना चाहिए लघुत्तम, कितना लूँ भाई, दो सौ लूँ तो काम चल जाएगा क्या, दो सौ लघुत्तम ले लेते हैं, चार पंजो बीस, पाँच आएगा, माइनस क्या दो, यही तो बैठ रहा है, इज इक्वल्स टू देखो एक पॉइंट पाँच, एक पॉइंट पाँच को बच्चों तीन बटा दो लिख सकते हैं क्या, और वी ऐसा का ऐसा। मैं कैलकुलेशन को सिंपल बनाने की कोशिश कर रहा हूँ इसलिए पॉइंट को हटा रहा हूँ। एक पॉइंट पाँच को क्या लिख सकते हैं, तीन बटा दो लिख लिया मैंने। देखो अब इससे मेरे को क्या फायदा हुआ, ये देखो बच्चों इस तरफ ये हुआ तीन बटा दो सौ और इधर आ रहा है तीन बटा दो वी, तीन से तीन कैंसिल, दो से इसको काटूंगा तो सौ आएगा क्या, पता चला गया वी की वैल्यू कितनी आ रही है, सौ और सेंटीमीटर, क्योंकि अपन ने वैल्यू चेंज नहीं की थी, सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में रखा है। बात समझ में आई, क्लियर हुआ ये? ठीक, तो ये सवाल बहुत अच्छा है, बोर्ड में आ चुका है, चाहे सीबीएसई हो चाहे आरबीएसई हो, ये सवाल जो है ये पर्टिकुलर क्वेश्चन बोर्ड में आया क्वेश्चन। जल्दी से उतारिए इसको, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जा रहा हूं मैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आप सभी ने। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए वो क्या बोल रहा है, वो बोल रहा है कि यदि f बराबर पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हो और प्लस का दे रखा है पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है ना बच्चों। अब देखिए ठीक बात है भाई, पॉइंट पाँच प्लस का दिया हुआ है, इसका मतलब लेंस कौन सा है, उत्तल लेंस है या अवतल है, कॉन्वेक्स है या कॉनकेव है, कॉन्वेक्स, उत्तल लेंस है ना, प्लस का पाँच दे रखा है, प्लस का पॉइंट पाँच मीटर दे रखा है, सेंटीमीटर नहीं मीटर दे रखा है, थोड़ी सी मेरी गलती हुई। F बराबर पॉइंट पाँच मीटर अगर हमें दिया हुआ है तो लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए, power of a lens calculate करना है। एग्जाम्पल नंबर 9.8, देखिए इसका पहला क्वेश्चन, एफ की वैल्यू हमें दे रखी है 0.5 मीटर, तो बोल रहा है लेंस क्षमता, power of lens, that is one upon F. अगर ये मीटर में दिया हुआ है तो वन अपॉन एफ, इसका मतलब एक बटा जीरो पॉइंट पाँच कर दो क्या, दस ऊपर जाएगा, दस में पाँच का भाग लगाए कितना आएगा रे, दो आएगा क्या। और लेंस की क्षमता, लेंस शक्ति डायप्टर में कैलकुलेट होती है, किसमें बच्चों, डायप्टर में। तो ये सीधा सीधा सवाल था, क्वेश्चन सही था। चलिए अगला इसका सेकंड पार्ट देखो। सेकंड पार्ट में क्या बोल रहा है, किसी उभय उत्तल लेंस के दोनों फलकों की वक्रता त्रिज्याएं 10 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर है। देखो जब भी ऐसा दे रखा हो उभय उत्तल बाई कॉन्वेक्स, तो सरफेस को थोड़ा सा गौर कीजिए बच्चों। ये जो पहली सरफेस है ना जिसके लिए हम आर वन को कैलकुलेट करेंगे, वो आर वन इस तरफ है, इसका गोला इस तरफ है बच्चों, you circle ऐसा बनेगा, सर्किल ऐसा बनेगा। तो जब आप आर वन को कैलकुलेट करेंगे तो आर वन कैसा कैलकुलेट होगा बच्चों, प्लस का। जबकि इस वाले के लिए हम बात करें तो इसका गोला इस तरफ बनेगा, इसका गोला अगर इस तरफ बनेगा, इसका स्क्वायर इस तरफ बनेगा, तो जब आप are to को कैलकुलेट करोगे तो वो कैसा लिखोगे, माइनस का लिखोगे, ध्यान में रखना। आर वन को प्लस का और are to को माइनस का लिखेंगे। चलिए तो आर वन की वैल्यू देखो, आर वन की फर्स्ट वैल्यू लिखी हुई है R one is equals to ten centimetre, जबकि are to को अगर फिफ्टीन सेंटीमीटर हमें लिखना हो तो हमें उसे कैसा लिखना पड़ेगा, माइनस का लिखना पड़ेगा। फिर उसकी फोकस दूरी बारह सेंटीमीटर है, फोकस दूरी बारह सेंटीमीटर, और लेंस कौन सा था, कॉन्वेक्स लेंस था, उत्तल लेंस था, तो प्लस का ही रहेगा भैया। चलो ये काम भी हो गया अपना। अब क्या बोल रहा है, लेंस के कांच का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। इसका मतलब लेंस का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए, लेंस का अपवर्तनांक, ठीक है, क्लियर है ये बात। कुछ भी माध्यम नहीं बोला कि लेंस कहाँ रखा हुआ है, इसका मतलब हवा में रखा हुआ है। हवा में रखा हुआ है तो मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, one upon F air is equals to lens के पदार्थ का अपवर्तनांक हवा के सापेक्ष minus one, one upon R one minus one upon R two. इसको सॉल्व कीजिए और हमें ये कैलकुलेट करना है। One upon F air that is twelve, फिर ये तो कैलकुलेट ही करना है, minus one, one upon R one दस, minus one upon R two, R two देखो पंद्रह, और वो भी कैसा माइनस का, ये माइनस का है भाई, माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा mu g air minus one, फिर एक बटा दस प्लस एक बटा क्या बच्चों पंद्रह, ठीक है। चलो फिर ये होगा कुछ ऐसा, लघुत्तम ले ले क्या, एलसीएम कितना आएगा, 150 ले लूँ क्या, 150 ले लेते हैं, तो 15 इधर आएगा, 10 इधर आएगा, 25 आ जाना चाहिए। हम्म, और 25 को अगर अपन इसे सॉल्व करें तो क्या आएगा भाई, पच्चीस कम पच्चीस, पच्चीस छः का डेढ़ सौ, वन बाई सिक्स आएगा, और ये वन बाई ट्वेल्व है। अरे बहुत ईजी हो गया ये देखो, one by twelve is equals to mu g air minus one, और ये one by two, sorry one by six हो गया, और सिक्स से इसको हटाएंगे तो ये टू आएगा क्या, हम्म बताओ। देखो देखो इस तरफ सॉल्यूशन देखना, one by two is equals to mu g air minus one, ऐसा ही है क्या? इस माइनस वन को इस तरफ लेकर के आऊँ तो प्लस का वन हो जाएगा क्या? अरे ऐसा ही हो गया क्या, प्लस का वन ही होगा क्या? हम्म कितना हो जाएगा भाई, थ्री बाई टू। बताओ भाई आया क्या, आ गया एक पॉइंट पाँच आंसर आया। अरे अपवर्तनांक का मात्रक क्या होता है, refractive index का मात्रक क्या होता है, मात्रक इन होता है, ऐसा का ऐसा ही होता है भाई, छोड़ देना ऐसे, पता चले सेंटीमीटर मीटर लगा के आ जाओ तुम, ठीक है। चलो हो गया ये डन है। चलो जल्दी से उतार लीजिए, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना। चलिए अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखें, नेक्स्ट को डिस्कस करें। हम्म देखो अब आगे क्या बोल रहा है, इसका तीसरा सवाल है ये, और तीसरा सवाल वाकई में बहुत बढ़िया है। देखो क्या बोल रहा है वो, किसी उत्तल लेंस की वायु में फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, जैसा अभी थोड़ी देर पहले अपन ने डिस्कस किया था ना, हवा में अलग देगा, जल में अलग देगा, या किसी अन्य लिक्विड में फोकस दूरी अलग दे सकता है। और लिक्विड की फोकस दूरी हमेशा ज़्यादा होनी चाहिए, किससे, हवा की फोकस दूरी से, है ना, हवा में फोकस दूरी से ज़्यादा होनी चाहिए। कुछ ऐसा क्वेश्चन है। वो क्या बोल रहा है कि किसी उत्तल लेंस, उत्तल लेंस की बात ध्यान में रखेंगे, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी जो है वो हवा में कितनी है, 20 सेंटीमीटर। ठीक है बात। चलिए तो हमने बोला कि एयर के अंदर इसका तीसरा पार्ट डिस्कस कर रहे हैं भाई, एफ एयर कितनी है, 20 सेंटीमीटर दे रखी है देवताओं, ठीक बात है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। जल में इसकी फोकस दूरी क्या होगी, ये लो भाई, वाटर में इसकी फोकस दूरी क्या होगी। और फिर आपको अपवर्तनांक दे रखे हैं, है ना, वायु जल का अपवर्तनांक दे रखा है, वायु कांच का अपवर्तनांक दे रखा है, ये अपन को पता ही है, इसमें कहीं कोई दिक्कत है नहीं, सिंपल है क्वेश्चन में कहीं कोई दिक्कत आएगी नहीं। देखिए बताता हूँ कैसे। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि एयर के लिए अगर हमें लिखना पड़े तो क्या लिखा जाएगा, ये वन अपॉन एफ एयर लिखूं क्या, इज इक्वल्स टू क्या होना चाहिए, mu g air minus one, one upon R one minus one upon R two. बताओ बच्चों ऐसा ही लिखा जाना चाहिए। हम्म? और अगर वाटर में लिखा जाना चाहे तो ये कुछ ऐसा लिखा जाएगा, बताओ ऐसा लिखूं क्या, minus one, one upon R one minus one upon क्या बच्चों आर टू, यही हो। चलिए आर वन और आर टू की वैल्यू किसी बाहर वाले माध्यम पे निर्भर नहीं करती है। अरे भाई वो लेंस का ही तो है पार्ट, लेंस जैसा एक बार बन गया वैसा बन गया है ना। अरे ऐसा है, ये लेंस बन गया तो अब ये आर वन और आर टू पानी में डालने पर ये पिचक थोड़ी जाएंगे, दब थोड़ी जाएंगे, ये तो वैसे के वैसे ही रहेंगे, है ना। तो इनके ऊपर कोई माध्यम का प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो जब हम इसमें डिवाइड लगाएंगे, ऐसा डिवाइड लगा दिया तो ये तो पूरा का पूरा कैंसिल हो गया देवता। ये एफ वाटर कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, और एफ एयर नीचे आ गया। और ये कुछ ऐसा हुआ, देखना इसको क्या लिखूंगा, mu g divided by mu air minus one, ठीक है। और इसको क्या लिखेंगे, mu g divided by mu water minus one. बताओ भी कहीं कोई दिक्कत है क्या, ऐसा लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं इस चीज़ को? ऐसा लिखने से फ़ायदा है, सिंपल होगा क्वेश्चन। वैल्यू को पुट करने की कोशिश करता हूँ। तो पहले तो देखो एफ वाटर तो मेरे को कैलकुलेट करना है, और एयर में फोकस दूरी दे रखी है बीस, ठीक है, इज इक्वल्स टू देखो आगे ग्लास के अंदर ग्लास सॉरी ग्लास का अपवर्तनांक कितना बच्चों एक पॉइंट पाँच होता है क्या, हम्म एक पॉइंट पाँच को मैं तीन बटा दो लिखने की कोशिश करता हूँ, ये थोड़ा सा सिंपल रहेगा, तीन बटा दो और हवा का कितना एक, तो तीन बटा दो और नीचे एक से गुणा कर दिया माइनस वन। बताओ ये ऐसा सॉल्व होगा क्या? इसको देखो ये तो वापस से तीन बटा दो ही था, हम्म और पानी का कितना चार बटा तीन होता है बच्चों, होता है नहीं होता, चार बटा तीन या एक पॉइंट तीन तीन, तो चार बटा तीन, तीन कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा ना, अरे ऊपर ही जाएगा ये, तो इस तीन को मैं पहले ऊपर लिख दे रहा हूँ, ठीक है, माइनस वन, डन। ये तो तीन बटा दो माइनस एक कितना होगा बच्चों, एक बटा दो आएगा क्या, वन बाई टू आएगा। हम्म चलिए तो इसको सॉल्व किया तो आया अपने पास में वन बाई टू, और ये आया nine by eight, nine by eight minus one, है ना। अरे ये देखो नाइन ऊपर और एट नीचे आ रहा है, और ये F water divided by twenty है, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं है। चलो वन बाई टू को कैसे लिखें, ऐसा लिख दो क्या, वन बाई टू ऐसे ही लिखते हैं वैसे तो मैथमेटिक्स में, है ना। Nine by eight minus one, L C M लो एट आएगा और नाइन माइनस एट हो जाएगा क्या, नाइन माइनस एट वन होता है बच्चों, तो ये हमने लिखा वन बाई एट आएगा, ये एट कहाँ जाए, ऊपर जाएगा क्या, ऊपर ही जाना चाहिए, उसको सॉल्व करने पर, इसको सॉल्व करने पर वन बाई एट आएगा और ये एट कहाँ गया, ऊपर, गौर कीजिए फोर आएगा क्या। तो कुल मिलाकर के F water divided by twenty is equals to four, इसका मतलब F water is equals to four into twenty, that is eighty centimetre. मैं यही तो कह रहा था ना, लिक्विड में फोकस दूरी बढ़ जाती है, बढ़ी नहीं बढ़ी, हवा में कितनी थी, बीस थी, पानी में कितनी हो गई रे, अस्सी हो गई है, एट्टी हो गई है। हम्म, चलो बुक के आंसर से थोड़ा बहुत चेंज होगा, रीजन बताता हूँ। उसका रीजन ये है कि बुक में म्यू जी की जो वैल्यू है वो 1.5 रखी जाती है, जबकि म्यू वाटर की वैल्यू 1.33 रख रहे हैं वो, ठीक है। 1 पॉइंट अगर थ्री थ्री रखोगे ना बच्चों तो फिर ये वैल्यू थोड़ी सी कम बैठेगी, 78 या 79 के अप्रॉक्सीमेट में बैठेगी, ठीक है। और अपन इससे करते हैं तो कोई कोई दिक्कत ही नहीं आती है, ऐसा पॉइंटों में जाता ही नहीं है, बहुत ईजिली कैलकुलेशन हो जाता है, ठीक है। ये बात मेरे हिसाब से ये काम सही रखा है ना। चलिए तो इतना कर लीजिए, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, वाकई में बहुत बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। चलिए डन, ओके। तो जल्दी से इसको स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने। अब जो हमारी बुक में एक्सरसाइज के अंदर क्वेश्चन है ना इससे रिलेटेड, वो अपन सॉल्व कर लेते हैं। हाँ भाई क्वेश्चन सॉल्व करें, चलो देखो क्वेश्चन वहां पे आपको सामने दिखाई देगा बच्चों। क्वेश्चन क्या बोल रहा है वो देखिए, वो बोल रहा है कि अपवर्तनांक एक पॉइंट कांच कांच, सॉरी एक पॉइंट कांच कांच कैसे बोल गया मैं, एक पॉइंट पाँच पाँच के कांच से दोनों फलकों की समान वक्रता त्रिज्या के उभय उत्तल लेंस निर्मित करने हैं। वाह भाई, अपवर्तनांक कितना है भाई, एक पॉइंट कांच कांच है, नहीं एक पॉइंट पाँच पाँच है ना, एक पॉइंट पाँच पाँच जो है उसका अपवर्तनांक है, किसका, लेंस के पदार्थ का। तो हमने बोला लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक, ये क्वेश्चन नंबर 9.7 है, है ना, एक्सरसाइज का 9.7 है, with respect to air that is 1.55। फिर क्या बोल रहा है, वक्रता त्रिज्याएं समान है, वक्रता त्रिज्या समान है, इसका मतलब आर वन का परिमाण are to के परिमाण के बराबर है, जिसे मैं कितना मान लूं, परिमाण में आर मान लेता हूं। अब ये थोड़ा सा ध्यान में रखो, उत्तल लेंस है ना, आर वन प्लस का लिखा जाना चाहिए, प्लस का आर, जबकि are to इस तरफ नापोगे, are to इस तरफ नापोगे तो ये क्या होगा, माइनस का आर होगा, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान में रखना।
फिर यदि 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी के लेंस निर्मित करने हैं तो फिर अपेक्षित वक्रता त्रिज्या क्या होगी? मतलब इस लेंस की फोकल लेंथ कितनी चाहता है वो 20 सेंटीमीटर चाहता है। तो बोल रहा है कि इसकी वक्रता त्रिज्या मतलब radius of curvature कितना होगा, आर वन और are to का परिमाण कितना होगा, वो सॉल्व करने के लिए बोल रहा है। कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। देखिए हमने लिखा one upon F is equals to mu G air या म्यू टू वन लिख लो, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। One upon R one minus one upon R two. ठीक है, उत्तल लेंस के लिए डेटा पुट कर रहा हूँ। उत्तल लेंस है प्लस का ही रखा जाएगा, कॉन्वेक्स लेंस के लिए प्लस का ही रखा जाएगा। इसकी वैल्यू एक पॉइंट पाँच पाँच ही है, यही रखेंगे। फिर one upon R one, one upon R one की जगह मैं लिख रहा हूँ आर प्लस का, देखो मैंने बता रखा है, और are to की जगह माइनस का आर। अगर मैं इधर माइनस का आर रखूँ तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का आर होगा रे। बताओ इसमें कहीं कोई दिक्कत है क्या? यहाँ पे इस are to की जगह अगर मैं माइनस का आर रखूँ तो ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया, ठीक है ये बात। चलो देखो भाई क्या हो गया, ये जीरो पॉइंट फाइव फाइव हुआ गया इंटू टू बाई are हुआ गया, ऐसा ही होगा। Is equals to क्या, वन बाई ट्वेंटी, ऐसा ही होना चाहिए ना। इसको इससे मल्टीप्लाई करो, कितना हो जाएगा, वन पॉइंट वन आएगा क्या रे, मेरे हिसाब से तो यही आना चाहिए, वन पॉइंट वन ही आएगा। तो हमने देखा ये होगा one point one divide by R is equals to one by twenty. Cross multiply करो, क्रॉस मल्टीप्लाई पर आर बराबर क्या आएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई कराएंगे ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। बात पता चली, क्लियर हुआ ही? सवाल बहुत ईजी है बच्चों, है ना। चलिए तो आज के लिए इतना ही, इससे ज़्यादा क्वेश्चन को डील नहीं करेंगे। ये स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लिया होगा आप सभी ने, हम्म? चलिए ओके, तो, अ, क्वेश्चन इतना ही था। आगे वाले क्वेश्चन जो है वो लेंस से रिलेटेड होंगे। लेंस से मतलब one upon F is equals to one upon V minus one upon U वाले होंगे, या M is equals to H dash upon H वाले होंगे, या M is equals to V divided by U वाले होंगे, है ना। ये वाले क्वेश्चन अपन सॉल्व करेंगे। कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस के क्वेश्चन को मैं सॉल्व करवाने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा। Have a good day, take care.